नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
कोरोना वायरस के कारण दुनिया भर में लंबे समय तक उड़ानों में प्रतिबंध लगा रहा। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने साल 2020 के लिए ग्लोबल पैसेंजर ट्रैफिक के आंकड़े जारी किए। इसके अनुसार विमानन इतिहास में अब तक की सबसे तेज यातायात गिरावट दर्ज की गई है। साल 2019 के पूरे साल की तुलना में 2020 में हवाई यात्रा की मांग में 65.9% की गिरावट हुई। इसके अलावा दिसंबर के अंत से एडवांस बुकिंग में भी तेजी से गिरावट देखने को मिली है। IATA के मुताबिक 2020 में हवाई यात्रा की मांग 2019 के स्तर से 75.6% कम थी। वहीं 2019 की तुलना में 2020 में घरेलू मांग 48.8% कम रही। जनवरी 2021 में की गई एडवांस बुकिंग एक साल पहले की तुलना में 70% कम रही। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के महानिदेशक और CEO Alexander D Juniac ने कहा कि दुनिया ने पिछले साल एक तबाही देखी जिसका वर्णन करने का कोई तरीका नहीं है। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के प्रकोप और इसके नए प्रकार के कारण और अधिक गंभीर यात्रा प्रतिबंध लगाए गए थे। वहीं एशिया पैसिफिक एयरलाइंस के पूरे साल के एयर ट्रैफिक में 2019 की तुलना में 2020 में 80.3% गिरावट आई, जो किसी भी क्षेत्र के लिए सबसे बड़ी गिरावट थी। दिसंबर में सख्त लॉकडाउन के दौरान ये नवंबर में 94% गिर गई तथा इस दौरान यूरोपीय कंपनी ने 2019 के मुकाबले 2020 में 73.7% यातायात में गिरावट देखी। 2019 की तुलना में उत्तरी अमेरिका एयरलाइनों का यातायात 75.4% गिर गया, जबकि लैटिन अमेरिकी एयरलाइनों ने 2019 की तुलना में 71.8% की यातायात में गिरावट देखी। अफ्रीकी एयरलाइंस का यातायात 2019 की तुलना में पिछले वर्ष 69.8% गिर गया, जो सबसे अच्छा प्रदर्शन था। Bureau report, IPN।